Om Shanti. आज 4 August 2020 की Murli में बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, अकाल मूर्त बाप का बोलता चलता तख्त यह ब्रह्मा है। जब वह ब्रह्मा में आते हैं तब तुम ब्राह्मणों की रचते हैं। प्रश्न है आज की Murli का, अक्लमंद बच्चे किस राज को समझकर ठीक रीति से समझा सकते हैं? उत्तर है, ब्रह्मा कौन है और वह ब्रह्मा सो विष्णु कैसे बनते हैं? प्रजापिता ब्रह्मा यहाँ है, वह कोई देवता नहीं। ब्रह्मा ने ही ब्राह्मणों द्वारा ज्ञान यज्ञ रचा है। यह सब राज अक्लमंद बच्चे ही समझकर समझा सकते हैं। घोड़े सवार और प्यादे तो इसमें मूंझ जाएंगे। आज की Murli का गीत है ओम नमो शिवाय। अब सुनते हैं Murli विस्तार से। Om Shanti. भक्ति में महिमा करते हैं एक की महिमा तो गाते हैं ना, परंतु न उनको जानते हैं न उनके यथार्थ परिचय को जानते हैं। अगर यथार्थ महिमा जानते तो वर्णन जरूर करते। तुम बच्चे जानते हो ऊंच ते ऊंच है भगवान, चित्र मुख्य है उनका। ब्रह्मा की संतान भी होगी ना, तुम सब ब्राह्मण ठहरे। ब्रह्मा को भी ब्राह्मण जानेंगे और कोई जानते इसलिए मूंझते हैं, और कोई नहीं जानते इसलिए मूंझते हैं। यह ब्रह्मा कैसे हो सकता? ब्रह्मा को दिखाया है सूक्ष्म वतन वासी। अब प्रजापिता सूक्ष्म वतन में हो न सके, वहां रचना होती नहीं। इस पर तुम्हारे साथ बहुत वाद विवाद भी करते हैं। समझाना चाहिए ब्रह्मा और ब्राह्मण है तो सही ना। जैसे क्राइस्ट से क्रिश्चियन अक्षर निकला है, बुद्ध से बोधि, इब्राहिम से इस्लामी निकला है ना। ब्रह्मा से ब्राह्मण निकला, क्राइस्ट से क्रिश्चियन धर्म निकला, और बुद्ध से बोधि, इब्राहिम से इस्लामी। वैसे प्रजापिता ब्रह्मा से ब्राह्मण नामी ग्रामी है। आदि देव ब्रह्मा, वास्तव में ब्रह्मा को देवता नहीं कहते, कह सकते, यह भी रॉन्ग है। ब्राह्मण जो अपने को कहलाते हैं उनसे पूछना चाहिए ब्रह्मा कहाँ से आया, यह किस, यह किसकी रचना है, ब्रह्मा को किसने क्रिएट किया, कभी कोई बता न सके, जानते ही नहीं। यह भी तुम बच्चे जानते हो। शिव बाबा का जो रथ है जिसमें प्रवेश करते हैं, यह है ही वह जो आत्मा कृष्ण प्रिंस बना था। चौरासी जन्मों के बाद यह यानी ब्रह्मा आकर बने हैं। जन्म पत्री का नाम तो इनका अपना अलग होगा ना, क्योंकि है तो मनुष्य ना।
फिर इनमें प्रवेश करने से इनका नाम ब्रह्मा रख देते हैं। शिव बाबा ने जब प्रवेश किया दादा लेखराज में तो इनका नाम ब्रह्मा रखा। यह भी बच्चे जानते हैं, वही ब्रह्मा विष्णु का रूप है। नारायण बनते हैं ना, चौरासी जन्मों के अंत में भी साधारण रथ है ना। यह शरीर सब आत्माओं के रथ है। अकाल मूर्त का बोलता चलता तख्त है। सिख लोगों ने फिर वह तख्त बना दिया है, उसको अकाल तख्त कहते हैं। यह तो अकाल तख्त सब है, आत्माएं सब अकाल मूर्त है। ऊंच ते ऊंच भगवान को यह रथ तो चाहिए ना, रथ तो चाहिए ना भगवान को, क्योंकि वो तो निराकारी है शिव बाबा, उनको कोई ना कोई रथ चाहिए ना, रथ बिना वो बोलेंगे कैसे। रथ में प्रवेश हो बैठ नॉलेज देते हैं, उनको ही नॉलेजफुल कहा जाता है। रचता और रचना के आदि मध्य अंत की नॉलेज देते हैं। नॉलेजफुल का अर्थ कोई अंतर्यामी व जानी जाननहार नहीं है। सर्वव्यापी का अर्थ दूसरा है, जानी जाननहार का अर्थ दूसरा है। मनुष्य तो सबको मिलाकर जो आता है सो कहते जाते हैं। अभी तुम बच्चे जानते हो, हम सब ब्राह्मण ब्रह्मा की औलाद हैं, हमारा कुल सबसे ऊंच है। वो लोग देवताओं को ऊंच रखते हैं, क्योंकि सतयुग आदि में देवता हुए हैं। प्रजापिता ब्रह्मा की औलाद ब्राह्मण होते हैं, यह कोई जानते नहीं सिवाय तुम बच्चों के। उनको पता भी कैसे पड़े, जबकि ब्रह्मा को सूक्ष्म वतन में क्या होता है भाई, ब्रह्मा को तो सूक्ष्म वतन में समझ लेते हैं ना वो। वह जिस्मानी ब्राह्मण अलग है, जिस्मानी जो ब्राह्मण होते हैं इस दुनिया में वो अलग है। जो पूजा करते हैं, धामा खाते हैं, वो तो धामा भी खाते हैं, पूजा भी करते हैं। तुम तो धामा आदि नहीं खाते हो। ब्रह्मा का राज अभी अच्छी रीति समझाना पड़ता है। हम भी ब्रह्मा के बच्चे ब्राह्मण ही हैं, लेकिन हम कोई पूजा नहीं करते, कोई धामा नहीं खाते। ब्रह्मा का राज अभी अच्छी रीति समझाना पड़ता है। बोलो और बातों को छोड़, बाप जिससे पतित से पावन बनता है, पहले उनको तो याद करो, फिर ये बातें भी समझ जाएंगे। थोड़ी बात में संशय पड़ने से बाप को ही छोड़ देते हैं। पहली मुख्य बात है अल्प और बे। अल्प मतलब अल्लाह, बे मतलब बादशाही। बाप कहते हैं मामेकम याद करो, मैं जरूर किसमें तो आऊंगा ना। उनका नाम भी होना चाहिए, उनको आकर रचता हूँ। ब्रह्मा के लिए तुमको समझाने का बहुत अक्ल चाहिए। प्यादे घोड़े सवार मूंज पड़ते हैं, अवस्था अनुसार समझाते हैं ना। प्रजापिता ब्रह्मा तो यहाँ है, प्रजापिता ब्रह्मा तो यहाँ है। ब्राह्मणों द्वारा ज्ञान यज्ञ रचते हैं तो जरूर ब्राह्मण ही चाहिए ना। प्रजापिता ब्रह्मा भी यहाँ चाहिए जिससे ब्राह्मण हो। ब्राह्मण लोग कहते भी हैं हम ब्रह्मा की संतान हैं। जो ब्राह्मण लोग हैं दुनिया वो कहते हैं हम ब्रह्मा की संतान हैं, समझते हैं परंपरा से हमारा कुल चला आता है, परंतु ब्रह्मा कब था वह पता नहीं। बस परंपरा से चला आ रहा है, पता कुछ भी नहीं है कि ब्रह्मा कब था, कैसे पैदा हुआ, क्या था, कुछ भी उसके बारे में नॉलेज नहीं है। अभी तुम ब्राह्मण हो, ब्राह्मण वह जो ब्रह्मा की संतान हो, वह तो बाप के ऑक्यूपेशन को जानते ही नहीं। भारत में पहले ब्राह्मण ही होते हैं, ब्राह्मणों का है ऊंच ते ऊंच कुल, वह ब्राह्मण भी समझते हैं हमारा कुल जरूर ब्रह्मा से ही निकला होगा, परंतु कैसे कब यह वर्णन नहीं कर सकते। तुम समझते हो प्रजापिता ब्रह्मा ही ब्राह्मणों को रचते हैं, जिन ब्राह्मणों को ही फिर देवता बनना है। यही ब्राह्मण जो अभी है, यही देवता बनेंगे ना सतयुग में। ब्राह्मणों को आकर बाप पढ़ाते हैं, ब्राह्मणों की भी डिनाइस्टी नहीं है, ब्राह्मणों का कुल है। डिनाइस्टी तब कहा जाए जब राजा रानी बने, जैसे सूर्यवंशी डिनाइस्टी। तुम ब्राह्मणों में राजा तो बनते नहीं। वह जो कहते हैं कौरवों और पांडवों का राज्य था, दोनों रॉन्ग है। राजा ही तो दोनों को नहीं है, प्रजा का प्रजा पर राज्य है, उनको राजधानी नहीं कहेंगे, ताज है नहीं। बाबा ने समझाया था, पहले डबल सिरताज भारत में थे, फिर सिंगल ताज, इस समय तो नो ताज, अभी तो कोई ताज ही नहीं है। यह भी अच्छी रीति सिद्ध कर बताना है। पहले तो दो ताज थे ना, पवित्रता का और स्थूल ताज, फिर एक ताज ही रहा और अब तो कोई ताज नहीं है। यह भी अच्छी रीति सिद्ध कर बताना है। जो बिल्कुल अच्छी धारणा वाला होगा वह अच्छी रीति समझा सकेंगे। ब्रह्मा पर ही जास्ती बात समझाने की होती है, विष्णु को भी नहीं जानते, यह भी समझाना होता है। वैकुंठ को विष्णुपुरी कहा जाता है, अर्थात लक्ष्मी नारायण का राज्य था। कृष्ण प्रिंस होगा तो कहेंगे ना हमारा बाबा राजा है। ऐसे नहीं कि कृष्ण का बाप राजा नहीं हो सकता। कृष्ण प्रिंस कहलाया जाता है तो जरूर राजा के पास जन्म हुआ है।
साहूकार पास जन्म ले तो प्रिंस थोड़े कहलाएंगे। राजा के पद और साहूकार के पद में रात दिन का फर्क हो जाता है। कृष्ण के बाप राजा का नाम ही नहीं है। कृष्ण के बाप में कोई राजा का नाम है क्या? कृष्ण का कितना नाम बाला है। बाप का ऊंच पद नहीं कहेंगे, वह सेकंड क्लास का पद है जो सिर्फ निमित्त बनते हैं कृष्ण को जन्म देने के लिए। ऐसे नहीं कि कृष्ण की आत्मा से वह ऊंच पड़ा हुआ है, नहीं, कृष्ण ही सो फिर नारायण बनते हैं, बाकी बाप का नाम ही गुम हो जाता है। है जरूर ब्राह्मण, परंतु पढ़ाई में कृष्ण से कम है। कृष्ण की आत्मा की पढ़ाई अपने अपने आप अपने बाप से ऊंच थी। कृष्ण की आत्मा की पढ़ाई अपने बाप से ऊंच थी, तब तो इतना नाम होता है। कृष्ण का बाप कौन था यह जैसे किसको पता नहीं, आगे चल मालूम पड़ेगा। बनना तो यहाँ से ही है। राधे के भी माँ बाप तो होंगे ना, परंतु उनसे राधे का नाम जास्ती है, क्योंकि माँ बाप कम पड़े हुए हैं। राधे का नाम उनसे ऊंच हो जाता है। यह है डिटेल की बातें बच्चों को समझाने के लिए। सारा मदार पढ़ाई पर है। ब्रह्मा पर भी समझाने का अक्ल चाहिए। वही कृष्ण जो है उनकी आत्मा ही चौरासी जन्म भोगती है। तुम भी चौरासी जन्म लेते हो, सब इकट्ठे तो नहीं आएंगे। जो पढ़ाई में पहले पहले होते हैं वहां भी वह पहले आएंगे। नंबरवार तो आते हैं ना। यह बड़ी महीन बातें हैं, यह बड़ी महीन बातें हैं। कम बुद्धि वाले तो धारणा कर न सके। नंबरवार आते हैं, नंबरवार जाते हैं। तुम ट्रांसफर होते हो नंबरवार। कितनी बड़ी क्यू है जो पिछाड़ी में जाएगी। नंबरवार अपने अपने स्थान पर जाकर निवास करेंगे। सबका स्थान बना हुआ है। यह बड़ा वंडरफुल खेल है, परंतु कोई समझते नहीं है। इनको कहा जाता है कांटों का जंगल। यहाँ सब एक दो को दुख देते रहते हैं। वहाँ तो नेचुरल सुख है, यहाँ है आर्टिफिशियल सुख। रियल सुख एक बाप ही देने वाला है। यहाँ है कागविष्टा के समान सुख। दिन प्रतिदिन तमो प्रधान बनते जाते हैं। कितना दुख है। कहते हैं बाबा माया के तूफान बहुत आते हैं, माया उलझा देती है, दुख की फीलिंग बहुत आती है। सुखदाता बाप के बच्चे बनकर भी अगर दुख की फीलिंग आती है तो बाप कहते बच्चे यह तुम्हारा बड़ा कर्म भोग है।
तो बाप कहते बच्चे ये तुम्हारा बड़ा कर्म भोग है, जब बाप मिला तो दुख की फीलिंग नहीं आनी चाहिए। जो पुराने कर्म भोग है उसे योग बल से चुकतू करो। अगर योग बल नहीं होगा तो मोचरा खाकर चुकतू करना पड़ेगा। मोच, मोचरा और मानी तो अच्छा नहीं। मोचरा और मानी का मतलब सजा खाकर पद पाना कोई अच्छी बात है क्या? सजा खाकर पद पाना तो अच्छा नहीं है ना। पुरुषार्थ करना चाहिए, नहीं तो फिर ट्रिब्यूनल बैठती है। इसलिए बाबा कहते हैं सजा खाकर अगर पद पा रहे हो तो वो कोई अच्छी बात है क्या? इसलिए बाबा कहते हैं पुरुषार्थ करना चाहिए, नहीं तो ट्रिब्यूनल बैठती है, ट्रिब्यूनल बैठती है। प्रजा तो ढेर है, यह तो ड्रामा अनुसार सब गर्भ जेल में बहुत सजाएं खाते हैं। आत्माएं भटकती भी बहुत है। कोई कोई आत्मा बहुत नुकसान करती है, कोई कोई आत्मा तो ऐसी होती है बहुत नुकसान करती है। जब कोई में अशुद्ध आत्मा का प्रवेश होता है तो कितना हैरान होते हैं। नई दुनिया में ये बातें होती नहीं। अभी तुम पुरुषार्थ करते हो हम नई दुनिया में जाएं, वहां जाकर नए नए महल बनाने पड़ेंगे। राजाओं के पास जन्म लेते हो, जैसे कृष्ण जन्म लेते हैं ना, परंतु इतने महल आदि सब पहले से थोड़े ही होते हैं, वह तो फिर बनाने पड़े। कौन रचते हैं? जिनके पास जन्म लेते हैं। गाया हुआ भी है, राजाओं के पास जन्म होता है। क्या होता, क्या होता है सो तो आगे चल देखना है। अभी थोड़े ही बाबा बताएंगे, अभी थोड़ी बाबा बता देंगे ये। वह फिर आर्टिफिशियल नाटक हो जाए। अगर अभी बता दे तो फिर वो आर्टिफिशियल नाटक हो जाए, उसमें तो पूरी स्टोरी पता होती है ना पहले ही, इसलिए बताते कुछ भी नहीं है। ड्रामा में बताने की नूंध ही नहीं है। बाप कहते हैं मैं भी पाठधारी हूँ, आगे की बातें पहले से ही जानता होता तो बहुत कुछ बतलाता। बाबा कहते हैं मैं भी इस ड्रामा में बंधा हुआ हूँ, मेरा भी पार्ट है, अगर मुझे आगे की बातों का पता होता तो बहुत कुछ बतलाता। बाबा अंतर्यामी होता तो पहले से बताता। बाप कहते हैं नहीं, ड्रामा में जो होता है उनको साक्षी हो देखते चलो और साथ साथ याद की यात्रा में मस्त रहो। बस याद की यात्रा में मस्त रहना है और जो हो रहा है उसको साक्षी होकर देखते चलो। इसमें ही फैल होते हैं, इसमें ही सब फैल हो जाते हैं। ज्ञान कभी कम जास्ती नहीं होता, ज्ञान कभी जस-, कम जास्ती नहीं होता।
याद की यात्रा ही कभी कम कभी जास्ती होती है, कभी याद अच्छी होती है, कभी याद में ढीले पड़ जाते हैं। ज्ञान तो जो मिला है सो है ही। याद की यात्रा में कभी उमंग रहता है, कभी ढीलापन आ जाता है। नीचे ऊपर यात्रा होती है। ज्ञान में तुम सीढ़ी नहीं चढ़ते, ज्ञान को यात्रा नहीं, ज्ञान को यात्रा नहीं कहा जाता, यात्रा है याद की। बाप कहते हैं याद में रहने से तुम सेफ्टी में रहेंगे, देह अभिमान में आने से तुम बहुत धोखा खाते हो, विकर्म कर देते हो। काम महाशत्रु है, उसमें फैल हो पड़ते हैं। क्रोध आदि की बाबा इतनी बात नहीं करते। ज्ञान से या ज्ञान से या तो है सेकंड में जीवन मुक्ति, या तो फिर कहते सागर को स्याही बनाओ तो भी पूरा नहीं हो, या तो सिर्फ कहते हैं अल्फ को याद करो। याद करना किसको कहा जाता है ये थोड़े ही जानते हैं। कहते हैं कलयुग से हमको सतयुग में ले चलो। पुरानी दुनिया में है दुख, देखते हो बरसात में कितने मकान गिरते रहते हैं, कितने डूब जाते हैं। बरसात आदि ये नेचुरल कैलेमिटीज भी होगी, यह सब अचानक होता रहेगा। नेचुरल कैलेमिटीज तो अचानक होगा, विनाश अचानक होगा, बारिश अचानक होगी। कुंभकर्ण की नींद में सोए हुए हैं, विनाश के समय जागेंगे फिर क्या कर सकेंगे, फिर तो टू लेट हो जाएगा, मर जाएंगे। धरती भी जोर से हिलती है, भूकंप आदि आते हैं ना, तूफान बरसात आदि सब होता है, बॉम्ब्स भी फेंकते हैं, परंतु यहाँ एडिशन है सिविल वार, रक्त की नदियां गाई हुई है। यहाँ महामारी होती है, अभी महामारी चल रही है ना, कोरोना की महामारी पूरी वर्ल्ड को हिला के रख दिया है इस छोटे से वायरस ने। तो ये इस तरह की महामारियां और बढ़ती जाएगी दिनों दिन। एक दो पर केस करते रहते हैं, आजकल केस भी बहुत होते रहते हैं। थोड़ी सी बात हुई, लड़ाई झगड़ा हुआ, केस कर दिया, पुलिस थाने चले गए, फिर कोर्ट के चक्कर लगाओ। सो लड़ेंगे भी जरूर, सब है निधन के, तुम हो धनी के। हम तो धनी के हैं ना, बाकी सब निधन के हैं। कोई लड़ाई आदि तुमको नहीं करनी है। ब्राह्मण बनने से तुम धनी के बन गए। धनी बाप को या पति को कहते हैं, शिव बाबा तो पतियों का पति है। सगाई हो जाती है तो फिर कहते हैं हम ऐसे पति के साथ कब मिलेगी। सगाई होती है तो फिर बोलते हैं ना, फिर इंतजार रहता है जल्दी शादी हो जाए, कब मिलेंगे, मिलन कब होगा। आत्मा कहती है शिव बाबा हमारी तो आपसे सगाई हो गई, अब आपसे हम मिलें कैसे। कोई तो सच लिखते हैं, कोई तो सच सच लिख देते हैं, कोई तो बहुत छिपाते हैं, सच्चाई से लिखते नहीं कि बाबा हमसे ये भूल हो गई, क्षमा करो। अगर कोई विकार में गिरा तो बुद्धि में धारणा हो नहीं सकती। बाबा कहते हैं, बाबा कहते हैं तुम ऐसे कड़ी भूल करेंगे तो चकनाचूर हो जाएंगे। तुमको हम गोरा बनाने के लिए आए हैं, फिर तुम काला मुंह कैसे करते हो? बल स्वर्ग में आएंगे, पाई पैसे का पद पाएंगे। राजधानी स्थापन हो रही है ना। कोई तो हार खाकर जन्म जन्मांतर पद भ्रष्ट हो जाते हैं। कहेंगे बाप से तुम यह पद पाने आए हो, बाप इतना ऊंच बने, हम बच्चे फिर प्रजा थोड़े ही बनेंगे। बाप गद्दी पर हो और बच्चा दास दासी बने, कितनी लज्जा की बात है। पिछाड़ी में तुमको सब साक्षात्कार होंगे, फिर बहुत पछताएंगे, नायक ऐसा किया। सन्यासी भी ब्रह्मचर्य में रहते हैं तो विकारी सब उनको माथा टेकते हैं। बड़े-बड़े सन्यासी है ना, वो भी ब्रह्मचर्य में रहते हैं, तो बड़े-बड़े जो विधवा, आ, पैसे वाले हैं, अमीर लोग हैं, वो भी उनके सामने आकर माथा टेकते हैं। पवित्रता का मान है। किसकी तकदीर में नहीं है तो बाप आकर पढ़ाते, फिर भी गफलत करते रहते हैं, याद ही नहीं करते, बहुत विकर्म बन जाते हैं। तुम बच्चों पर अब है बृहस्पति की दशा, इससे ऊंच दशा और कोई होती नहीं। बृहस्पति की दशा से ऊंच कोई दशा होती है क्या? तो अभी तुम बच्चों पर है बृहस्पति की दशा। दशाएं चक्र लगाती रहती है तुम बच्चों पर, दशाएं अलग-अलग चक्र लगाती रहती है। तो अभी बृहस्पति की दशा है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार, पहला पॉइंट, इस ड्रामा की हर सीन को साक्षी होकर देखना है। एक बाप की याद में मस्त रहना है। याद की यात्रा में कभी उमंग कम न हो। दूसरा पॉइंट है, पढ़ाई में कभी गफलत नहीं करना। अपनी ऊंच तकदीर बनाने के लिए पवित्र जरूर बनना है। हार खाकर जन्म जन्मांतर के लिए पद भ्रष्ट नहीं करना है। आज का वरदान है, मन मना भव के महामंत्र द्वारा सर्व दुखों से पार रहने वाले सदा सुख स्वरूप भव। अब इसका विस्तार है, जब किसी भी प्रकार का दुख आए तो मंत्र ले लो, जिससे दुख भाग जाएगा। स्वप्न में भी जरा भी दुख का अनुभव न हो, तन बीमार हो जाए, धन नीचे ऊपर हो जाए, कुछ भी हो, लेकिन दुख की लहर अंदर नहीं आनी चाहिए।
जैसे सागर में लहरें आती है और चली जाती है, लेकिन जिन्हें उन लहरों में लहराना आता है वह उसमें सुख का अनुभव करते हैं। लहर को जंप देकर ऐसे क्रॉस करते हैं जैसे खेल कर रहे हैं। तो सागर के बच्चे सुख स्वरूप हो, दुख की लहर भी न आए। आज का स्लोगन है, हर संकल्प में दृढ़ता की विशेषता को प्रैक्टिकल में लाओ तो प्रत्यक्षता हो जाएगी। अच्छा, Om shanti.